सूप्रभाद कक्षा पहली विशे हिंदी उपविशे पाठ एक ए आई की मात्रा व्याख्यान संख्या साथ प्यारे बच्चों आज हम करेंगे वैभो तथा शैल का अभ्यासकारिया तो चलिए सुरू करते हैं आज का कारिय अभ्यासकारिया सबसे पहले आई बोलने की बारी देखे बच्चों दिया गया है पढ़िये और अंतर समझिये हम क्या करेंगे पहले दिये गए शब्दों को पढ़ेंगे और फिर उसके अंतर को समझेंगे देखे क्या लिखा हुआ है ये बेर बेर और ये क्या लिखा हुआ है बेर बेर में एक की मातरा है और बेर में आये की मात्रा है बेर क्या होता है पत्य है आपको एक फल होता है है ना हमने एक पार्ट भी पढ़ाना मीठे बेर और ये क्या है बेर बेर कार्थ दुश्मनी सी होगा ठीक है आप ये देखिए क्या लिखा हुआ है पढ़िए बेल बेल और ये क्या लिखा हुआ है बैल बैल में एकी मात्रा है और बैल में आएकी मात्रा है आपको याद है ना एकी एक मात्रा और आएकी दो मात्राई होती है और ये उपर लगती है अब देखिए, बेल, बेल का आर्थ है लता और बैल, बैल एक पशु है, है ना, जो किसानों के खेत जोतनी के काम में आता है तो देखिए, मात्राओं को अगर हमने सही नहीं लगाया, तो हमारा शब्द गलत हो जाएगा ना एक बार फिर से पढ़िए, बेल, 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 बैल, बैल अब चलिए, इसे पढ़िए, सेर, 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 का आर्थ है बिटो वजन की माप से पहले लोग, किसी वजन को, किसी वस्तु को, अनाज को तौलने के लिए, सेर का प्योग करते थे और ये क्या है, सेर हमें प्राता काल, सेर पर जाना चाहिए न, अब इसे पढ़िए मेला, मेला, और ये क्या लिखा है, मेला, मेला अब देखे, आप मेला देखने जाती है न, जहां पर हमें बहुत सारे लोग मिलती है आप शिवरात्री के मेले में जाती होंगी, दशेराई के मेले में जाती होंगी, है न, तो ये क्या लिखा हुआ है मेला और ये क्या लिखा हुआ है मेला मेला का अर्थ है गंदा है ना तो देखिए दोनों का अर्थ अलग-अलग है ना अगर हमने सही मात्रा नहीं लगाई तो हमारा शब्द गलत हो जाएगा अब इसे देखिए पढ़िए तेरा तेरा अगर कोई समान आपका नहीं है तो कभी-कभी हम बोल देते ना कि ये तेरा समान है मेरा नहीं है लेकिन हमें हमेशा आप करके बात करनी है तेरा मेरा नहीं करना है ठीक है और ये क्या है तेरा तेरा का अर्थ है तेरने से चेन ममा गले में आपकी मम्मी दादी जी गले में चेन पहनती है न और चेन का अर्थ है सुकून तो देखा आपने ए ए की मात्रा से अभी जो हमने शब्द बढ़े वो लगतो रहे एक जैसे लेकिन मात्राओं के अंतर से उनके अर्थ ही बदल जाती है इसलिए हमेशा हमें ध्यान से शब्द को सुनना है और सुनने के बाद में सही शब्द पर सही मात्रा लगानी है ठीक है अब चलिए आई लिखने की बारी प्रशने दिया गया है सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाई कब पढ़ती हैं वैभव कैसे सैर करता था एक पर से पढ़ती हैं वैभव कैसे सैर करता था साइकिल से या पैदल तो वैभो कैसे सेर करता था पैदल सेर करता था हमें क्या करना है पैदल के सामने सही का निशान लगा देना है खा दिया गया है चक्मा किस ने दिया वैभो ने या बैल ने तो चक्मा किस ने दिया वैभो ने या बैल ने तो किस पर सही का निशान लगाएंगे बैल ने अब इगोड फिर से पढ़िए वैभो कैसे सेहर करता था तो वैभो कैसे सेहर करता था पैदल वैभो पैदल सेहर करता था चकमा किस ने दिया चकमा बैल ने दिया चलिए अगला प्रश्ण पढ़ते हैं सही शब्द चुनकर खाली स्थान भरिये हमें क्या करना है पहले प्रश्ण को पढ़ना है और खाली स्थान में सही शब्द को चुनकर लिखना है कर देखिए शैल अपना खाली स्थान धूढ रही थी और उसके सामने देखिए दो शब्द दिये गए है पहला दिया गया है बेल और दूसरा दिया गया है बेल आपको शही सब्द चुनकर खाली स्थान में भरना है शैल अपना धूढ रही थी क्या धूढ रही थी बेल या बैल शैल अपना क्या धूढ रही थी बताईए सोचिए वेरी गुड शैल अपना क्या धूढ रही थी पता है ना हाँ बैल धूढ रही थी पहले हम इस पर सही का निशान लगा लेते हैं और फिर सही शब्द को यहाँ पर लिख देंगे चलिए लिखिए ब बा में अई की मात्रा बैल क्या बन गया? बैल शैल अपना बैल धूढ रही थी अब चलिए ख करती हैं दिया गया है वैभव का किसी से खाली स्थान नहीं था वैभव का किसी से नहीं था क्या? बेर या बैर? वैभव का किसी से बैर नहीं था निशान लगा ये और हमें क्या करना है? यहाँ पे लिखना है बैर ब में ए की मात्रा बैर वैभो का किसी से बैर नहीं था अब देखे ग गा में पहले ही खाली स्थान दिया गया है करने से ही बैल मिलेगा सेर या सेर करने से ही बैल मिलेगा सेर या सेर क्या उत्तर है तो इसका उत्तर है बच्चो सेर सेर करने से ही बैल मिलेगा चलिए लिखिए स समय की मात्रा सेर करने से ही बैल मिलेगा अब अगला देखिए घ वैभव खाली स्थान कर नदी पार करता था तैर या तेर वैभव तैर कर नदी पार करता था चलिए लिखिए तमि आई की मात्रा तैर तैर वैभव तैर कर नदी पार करता था चलिए एक पर पढ़ते हैं शैल अपना बैल ढूण रही थी ख वैभव का किसी से बैर नहीं था ग सैर करने से ही बैल मिलेगा ग वैभव तैर कर नदी पार करता था तो देखा बच्चों हमने दिये गए शब्दों में से शही शब्द चुर कर खाले स्थान को भी भर दिया अब चलिए अगला प्रिश्ण दिया गया है चित्रों के सही नामों के सामने सही का निशान लगाई है पहला चित्र देखिए किसका है पैचाना आपने चलिए पहले पढ़ते है भईया भईया का तो चित्र नहीं है ये मईया मईया का भी चित्र नहीं है ये किसका चित्र है इसे पढ़िए नईया चलिए इस पर सही का निशान लगा देते हैं नईया ये नईया का चित्र है अब ख़ देखिए तेराक तेराक तेर और ये क्या लिखा हुआ है? तेराक तो ये इसमें तेर रहा है न? तो हम किस पर सही का निशान लगाएंगे? हम तेराप पर सही का निशान लगाएंगे अब गर देखिए चित्र को आपको पहचानना है फिर सही शब्द के सामने सही का निशान लगा देना है मेला मेला तो नहीं है ये थेला थेला ये थेला का चित्र है ये रेखिए इस पे मैंने सही का निशान लगा दिया अच्छा ये क्या लिखा हुआ पड़ी है छैला छैला तो नहीं है तो एक बर फिर से पड़ते हैं किसका चित्र है ये नईया ये तैराक ये थैला तो इस प्रकार से हमने सही चित्रों की पहचान कर ली और सही का निशान भी लगा दिया अब देखिए बच्चो प्रुष्ण दिया गया है नीचे दी गई वर्ग पहली में छिपे चित्रों के नाम को ढूण कर चित्रों से मिलाईए और उनके नाम लिखिए ये एक वर्ग पहली है इसमें दिये गई चित्रों के नाम छुपे हुए हैं हमें क्या करना है पहले उन चित्रों के नाम को ढूड़ना है और ढूड़ने के बाद उन चित्रों से उन्हें मिला देना है और उनके सामने उनका नाम लिख भी देना है देखिए किसका चित्र है ये मैना अब देखिए यहाँ पर बना हुआ है न मैना के सामने ये देखिए ग्लू कलर से बना हुआ है न सरकल और एरो बना करके इसे मैना से मिला भी दिया गया है पहचाना आपने किसका चित्र है ये सैनिक का किसच वित रही है सैनिक का जोड़िए देखिये सै निक पहले आप उपर से नीचे देखिये दिख रहा है आपको नहीं चलिए अब हम इसे यासे देखते है रहे यह तो पहले लाइन में ही है और यह देखिये सै निक और मैंने क्या किया इस पर सरकल कर दिया अब इसको इससे हम मिला भी देंगे और यहां को लिखना भी है चले लिखिए स, स में आई की मात्रा से, नि, क से, नि, क और उपर शिरोरे का चले आप दूसरा चितर पहचानिए किसका चितर है यह बैल गाड़ी का अब ढूड़िये पहले लाइन में देखिए बै मिल गया न अब दूसरी लाइन में देखते हैं ल, बैल अब तीसरी लाइन में देखिए गा और चौती लाइन में देखिए डी अब देखिए बैल गाड़ी और इस पर सरकल कीजिए ऐसे और इसको इससे मिला भी दीजिए चलिए लिखते हैं बैल गाड़ी सबसे पहले क्या लिखेंगे बैल बै में आ की मात्रा बैल गै में आ की मात्रा गाड़ में बड़ी की मात्रा डी बैल गाड़ी बैल गाड़ी अब देखिए ये किसको चित्र है पैसा और पैसा पी मैंने सरकल कर रखा है देखिए किसको चित्र है ये? पैसा का मिला ये ये देखिए अब लिखिए यहाँ पर पै पै में आ की मात्रा क्या बन गया? पैसा उपर शिरो रिखा पैसा चली इक पर पढ़ लेते हैं मैंना सैनिक बैल गाड़ी पैसा पैसा तो बच्चो इस प्रकार से हमने अपनी वर्ग पहली भी कर ली अब चलिए अब आज का ग्रीकारे Police आज मैंने ग्रीकारे दिया है दिये गए शब्दों को देखकर लिखो आपको इन शब्दों को देखकर के अपनी कौपी में फॉर्मेट बनाकर सुन्दर लेक में लिखना है चलिए पर पढ़ते हैं एटलस आयरावत जैसा पैसा मैदा मैदान कैलाश सैतान वैभव बैठक फैलना कैद खाना खपरेल नैनी ताल तो बच्चों आपको इन दिये गए शब्दों को अपनी कौपी में सुन्दर लेक में लेकना है तो चलिए अब चर्चा करते हैं कल की ग्रीकारी की कल मैंने आपको ग्रीकारी दिया था की वैभव थथा शैल पाट के कठिन शब्दों को लिखिए आश्रा है आपने इस कारी को कर लिया होगा चलिए एक बार कठिन शब्दों की भी दोहराई करती है ये दिखिए बुच्चों आपको ऐसे फॉर्मेट बनाना था और फॉर्मेट बनाकर वैभव थथा शैल पाट के ग्रीकारे को करना था सबसे पहले आपको दिनांग डाल लिए थी बीच में आपको डाला था वैभव था शैल यहाँ आपको दिन डालना है और उसके नीचे आपको ग्रीकारे डालना है और फिर उसके नीचे आप लिखेंगे कठिन शब्द वैभव, शैल, पैदल, सैर, बैर, खैर, बैल, कैसा, पैसा, भैया, मैं दान, सैनिक सैनिक, तो बच्चों, आपको इस प्रकारते, पॉर्मेट बना कर, कठिन शब्दों को करना था, आपने कर लिया है न, तो आशा है, आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिये, और वीडियो को लाइक कीजिये, धन्यवाद